अपनी लंबी चोंच से ये पक्षी किसी भी जानबर पर हमला कर देता है पैलिकन नाम का ये पक्षी पक्षियों की दुनिया का मगरमक्च भी का आ जाता है क्योंकि ये पक्षी मगरमक्च की तरह कुछ भी खा सकता है दरसल दोस्तों पैलिकन के गले और निचली चोच के बीच नीचे एक थैली होती है जब भी पैलिकन किसी जीव का सिकार करता है तो वो अपने गले की थैली में उसको रख लेता है और बाद में उसे खा जाता है पैलिकन को लगता है कि उसकी बड़ी चोच के कारणवे कुछ भी खा सकता है लेकिन असल में उसके गले की थेली नाजोग होती है जो कि कई बार सिकार करते बक्त नीचे से फढ़ जाती है वैसे पैलिकन मचलियों का सिकार बड़ी आसानी से कर लेता है लेकिन ये कछुए का स करने के चक्कर में अपनी थैली को फड़वा लेता है और छेद होने की बज़े से कुछी समय में उसकी मौध हो जाती है